नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पटना में सीपीआई की रैली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कांग्रेस को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को इंडिया गठबंधन की चिंता नहीं है, वो पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव में व्यस्त है। उनकी वजह से इंडिया गठबंधन का कामकाज प्रभावित हुआ है। अब हम लोग आगे की बातें चुनाव के बाद ही बैठकर तय करेंगे। 26 अक्टूबर को कांग्रेस के ऑफिस सदाकत आश्रम में श्री कृष्ण सिंह की जयंती मनाई गई थी। लालू कार्यक्रम में शामिल हुए थे। इस कार्यक्रम में नीतीश को भी निमंत्रण था, लेकिन वो नहीं गए थे। छह दिन बाद आज सीपीआई के मंच से मुख्यमंत्री ने उस कार्यक्रम में न जाने की वजह को साफ किया। गुरुवार को मिलर स्कूल में हो रही इस रैली में मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि सीपीआई के साथ हमारा पुराना रिश्ता है। कम्युनिस्ट पार्टी दो हिस्सों में बढ़ गई है, इसको एक होने के लिए सोचना चाहिए। नीतीश ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज जो सरकार देश में है उसको देश की आज़ादी से कोई मतलब नहीं है। भाजपा हिंदू मुस्लिम में झंझट कराना चाहती है। 2007 से हम कंट्रोल कर रहे हैं। हम लोग बिहार में पंचानवे प्रतिशत को एकजुट किए हैं। बिहार में जितना काम किया जा रहा है वह कहाँ छप रहा है। उन्होंने कहा कि हम लोग इतना बहाली किए हैं, फिर भी थोड़ा बहुत छपता है। सीपीआई की रैली में तेजस्वी यादव ने कहा कि हमारी सरकार एक दिन में एक लाख बीस हजार अभ्यर्थियों की नियुक्ति पत्र दे रही है। अभी सरकार को चौदह महीने ही हुए हैं और हमारी सरकार ने चार लाख नौकरियाँ दी है। बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि कुछ लोग तलवार बांट रहे हैं, हम लोग रोजगार दे रहे हैं। बीजेपी की वजह से बिहार का दो साल बर्बाद हो गया। मध्य प्रदेश में बीजेपी ने एमएलए को खरीद लिया। बीजेपी को बिहार से बाहर करना लोकतंत्र की मांग थी। बीजेपी को भारत की सत्ता से भी बाहर करेंगे। बीजेपी की सरकार पूंजीपति की सरकार है। वहीं शिक्षक भर्ती के धांधले के आरोप पर उन्होंने कहा कि अच्छी तरह से परीक्षा ली गई, कोई धांधली नहीं हुई।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।